बॉल्यूड की सुपर हिट फिल्म में और उनके सीन्स और गानों के लिए सब्सक्राइब करें अल्ट्रा बॉल्यूड और बेल आइकन पर प्रेस करें कि बाबु जी आपको अपने भाई पर इतना प्यार कब से आ गया है वेकार भैस मत किया कर बाबु जी से जो कहते हैं किया कर चला चला चलू जा चलू जा ताउजी आप खानाखा लीचिए मैं आपको भूखा नहीं जिख सकता पच्छी बता वो दुनों कहा हैं कौन दूनों मेरी पत्नी और मेरा बेटा अपने ही ग्राव में है ताउ जी यह काम करेगा जी उनसे जाके कहे कि मैंने कहा है शराफस से अभी के अभी घर लाट अवर ना अच्छा नहीं होका जा बेटा नहीं भाई साथ वो दोनों अकेले इस खर में आने के लिए तयाद नहीं है हाँ ताउ जी हम अभी अभी ताई जी के घर से ही आ रहे हैं उन्होंने मदू को बचन दे दिया कि जाएंगे तो तीनों जाएंगे नहीं तो कोई भी नहीं जाएगा जी भाई साथ उन्होंने तो अपना फैसला सुना दिया तुझा कर अब मेरा फैसला सुना दे कि मैं उनको इस शुकरवारता का सम्ब़ दे रहा हूं इस बीच अगर वो उस लड़की को भुलाकर इज़त के साथ इस घर में लौटाए तब तो वो मेरी पत्नी है और मेरा बेटा है और उसके बाद उसके बाद उनके साथ मेरा जिंदगी भर कोई संबन नहीं रहेगा वो जियेए परभला तो हो बला औरे राजा राजा बेटा अच्छा वह तुम्हारे पास बाया है अच्छा मगर मैं तो बाबुझी से मिलने जाना तुम्हारे बाबुझी नहीं तो ऑमें बेज़ा है तो नोगों की खारियत पूछने के लिए सच तुम लोगों के जाना के बाद मैंने भाई साब से बहुत जगड़ा किया और भापी जी ने उस लड़की को जबान दे दी है और भाज का बतंगर बनाने से क्या फाइदा तुम लगन भाई जो प्यावन भाई आप शुला कर लेजिए फिर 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 तो तो ताहुजी कहने लगे लेकिन उस लड़की को बात करने की तमीज नहीं है उसे अपनी पड़ाई लिखाई का बात घमट है अपनी हमको बहुत अश्यार समझती है अगर तुम्हारी ताईज अब तुम्हार को सांदी करने के लिए तयारू सच बाके भई यह बाबुजी ने ऐसा का अरे राज़ा बाबुजी ने ऐसा ही का अरे मैं बाबुजी से मिलके आदा भाई इस अब ठीक नहीं है बिटा ज्यों परी बाई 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 को बिगाणना चाहते हो तुम्हार जाए बाई को अब बाई शुक्राशा बेटा है क्या तुम्हे अपने चाचा जी की बात का विश्वास ने अफिर मैं बहला बाई साथ की इजाजित के बिना तुमसे कुछ कह सकता हूं जवाल विश्वास करें चाहिए जो बात मैंने आपके मुझे सुनिये वही बात में एक बार बाबुजी के मुझे सुन लूगा तो मुझे संतोश हो जाएगा क्या सुनना चाहता तु मेरे मुझे यही ना कि मैंने अगले शुक्रवारत कसम ने दिया है अरे क्या बात है राजा बड़ी चहकते हुए वापस आ रहे हो अरे बाबुजी ने तुमको शुकरवारत का टाइम गया है अब भी तुम थोड़ी सुदर जाओ क्या मतलब मैं बिगडी हुई हूँ नहीं उनके कहने का मतलब था कि तुम अपना सुबाब तो सधार लो अगर तुम मेरी प्यास से देखबाल कर लोगी तो सेमिवार तक वो हम दो की शादी तेह कर देंगे सेच खाम खाम परेशान हो रहे हैं मुझे राजया पर पूरा विश्वास है वो आपको भगवान की तरह पूछता है देख ले ना दो ही दिन में वो इस नड़की को घर से बाहर निकाल कर फैंक देगा हां ताउजी बूट बाबुजी अब आप क्या कहते हैं आपको तो बड़ा विश्वास था अपने राजापत इसने तो एक लड़की के लिए अपने इस भगवान को ठुकरा दिया रहे चुप रहे शुकरवार तक कब दिया रहा हमनों उसे उससे तहले हम उससे कुछ नहीं कह सकते हैं चलिए बाई साब चलिए न चलिए चलिए ताव जी ताव जी कहों जा रहे हम लोग अरे आज शुकर वार है भाई साथ ब्लाट देखना चाहते कि उस राजा के मिजज ठीक हुए कि नहीं हुए हाँ वहां जाने से कोई फायदा नहीं है क्यों मैं अभी वहीं से तो आ रहा हूँ राजा में कोई तबदीली नहीं आई है और ताव जी वह लड़की वह लड़की तो अभी तक उसी घर में जबी बैठी हुई है दिल चोटा रज कीजिए भाई साब बच्चा है ने चाहरा क्यों चलो मां अरे बाबुजी बाबुजी आ गए है अधिया अधिया नों कुछ लोग कुटे की तुम की तरह होते हैं हजारों साल उसको नाली में डालके रखो अगर वो टेडी की टेडी रहती है तो लोगो इतनी इम्मत हो गई मैंने कहलवा कर भेजा था और उसके बाबुज कि अगर शुकरवार तक मजू का सभा बदल जाएगा तो शरीवार को आप हम दोनों की शादित्या कर देंगे हां अरे वी क्यों मन गरत कहानी बना रहे हो राजा बाबु तोभा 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 जूट बोलने के भी को यहां धोती है अरे मैंने तो सिर्फ इतना कहा था कि अ हम सब की जंदगे बर्बाद कर रहे हैं अग्वान के लिए इनकी असलियत पचानने के कुशिश कीजिए हैं यह आप क्या क्या रही है बाबी जी करके छोकरी की बातों में आकर आप मुझपर शॉक कर रही है मुझपर जिसने अपनी सारी जिंदगी भाई साथ की सेवा में गुजारती जिसने इस घर की एकता बढ़ाने के लिए जिंद्रादे कर दिये आप मुझपर चेकर रही है नहीं आप उससे परदाश नहीं हो तरस लखन बस बस मैं सब को चीतरा जानता हूं मेरे अपने कौन है वो पराय कौन है सब को चीतरा जानता है तो जी मुझे पता क्या लगता है राजा ने इस लड़की की साथ को उल्टी सीदी हरकत कर दिया और वाब इसके गलें पढ़ गई है भागे और नहीं तो क्यों अबना तुम्हारी इसनी हिमत के ताउजी की बात मेरे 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 म सबकार्फम करता है तो पहली है मेरे वाले मुझे डूराखाव होग और नहीं छुप और दोगर 어떠ाप होगा वह अपनों बच्चे की कदम गाता हूं के बापजी बाके भीया सच कह रहा है मैं ही जुड़ बोलाओ था राजा आपने जो इन से कहने के लिए कहा था इन्होंने सचा जाकर वही मुझे बताया देखिए इस बक्कार की गद्धरी अरे पालने का इतने शोगत उसको निकाल कर अगुद्धा पालिया होता तो औरी से वफागारी तो करता तुम्हारे साथ एक बात कान खोड़ के सुननो तुम बात के बाद दर तो तुम मेरी पत्नी हो पने ये मेरा बेटा है कोई नहीं है मेरा मैं जानती हूं राजा आज बाबुजी की बातों से तुम्हारा दिल तूट गया है मगर हिमत हार कर बैठ जाओगे तो आगे आने वाली मुसीबतों का सामना कैसे करोगे आरे बात अगर सिर्फ मेरी होती तो मैं हसी में उड़ा देता मगर मेरी वज़े से बाबुजी और मा जो अलग हो गया ना ऐसा लगत जैसे शरीर की दो हिस्से हो गया हूं सबर करो राजा और खिया भी क्या जा सकता है जो कहूंगा करोगी वापस लोटने के अलावा जो कुछ भी कहोगे करोगी ठीक है कूच जा इस नदी में बस इतनी इसी बात अरे अरे ये क्या कर दिया इस लड़की ने अरे ये क्या नया नाटा खोरा भाई मतुमला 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 कि मेरे कूदने के बाद तुम क्यों कूदें मुझे को पता था कि तुम कूद जाओगी मैंने सचा के तुम नाराज होकर घर चली जाओगी दोगों उसनी जो आकर शादी में तुमने गलबड की थी ना उसी करानी मुसी पर दुछानी पड़ रही है और उस बगली के साथ शादी हो जाती तो अब तक तुम भी पागल हो गये होते वो चलता था मुझको कम से कर मेरे माबाप को अलगनी होते तुम क्या समझते हो मुझे इस बार का कोई दुख नहीं है यह देखो जहर हां मैंने फैसला कर लिया था कि मैं तुम्हारे बाबुजी की पास जाओंगी और कहूंगी कि आप अपनी पत्मियाद बेटे को वापस बुला लीजिए मैं राजा की जिंदगी से बाद दूर ज आई आयो वेजी नमस्कार नमस्कार क्या बात है लखंजी तबेट ठीक नहीं है क्या तबीयत बिल्कु ठीक है आपको सिर्फ एक जानगारी के लिए बुला है अच्छा अच्छा एक बात नो बताईये वेजी किसी ने अगर ये जहर दूद मिला कर पी लिया हो तो जहर पी मुश्किल है मतलब पॉने घंटे के अंदर अंदर अगर आप उसे दवा पिला दें तो बस सकता है अहां मगर ये तो बताईये जहर पिया है कि नहीं पिया नहीं है पीने वाला है अगर कि अज़्य को अगर आप अगर देख रहें क्या हुआ है कि अगर आप अगर आप लुक्त राता तब ये राष्टे में बेहुश पड़ी मिली तो जान ही निकलेगी जम्हाने ये खाली जहर की शीशिस के पास पड़ी हुआ इस ते जहर पी लिया हां अगर किस करने की कोई बात नहीं रुक जाओ अब इसके जिंदा रहने की क्या है इस अमर जाने दो इस लड़की का बाप मैं हूं तुम उसके दवाजी नहीं पिलाओगे समझे अधे तेरे कारण मेरी बेटी बंदुख्षों का बाहर टूटा है तो इंसानी चला दे काका मेरे दिरता समानता हुझी के बारे में एक बुरा शब नहीं करना वन्हां चरो मैं चरो तुम बच् सब्सक्राइब जा रहा है लड़की की हालत खरब होती जा रही चंदर वहन तुम अपनी बेटी की सादी किरवाना चाहते हो ना वहा कुछ akan betar है लाकर कि बात माननू बहुत्प ताक Barnum तो नावारी सी था ना वो तो ताउजी ने उसके सर पे हात रख दिया तो राजा से राजा बाबु बन जाएगा अरे लेकिन इसका वारिस तो वही रहेगा ना वारिस चेंदर मोहन अगले शुकरवार को आ कि देखना मैं सारे गाउं के सामने कोगा कि मेरा वारिस हमावस है इसको मैं गुद्वे रहा हूं बस मैं मुझे क्या फरक बढ़ता है मेरी बेटी की साधी राजा से ना होकर अमावस हो रही है वारिस तो अमावस ही है ना मैंने जो कुछ सुना क्या यह सच है खामोश क्यों है जवाब दीचिए सचे मा बहुत अच्छा कर रहा है आप मेरी कोक से जनम ना लेने पर भी आज तक जो मुझे मा और आपको बाबुजी पुकारता रहा उस पर यह पार तूटने के बाद भी कि वह वनात है उसने यह जानने की कभी कुशिश सही की कि उसके अपने माबाप कौन है क्योंकि ऐसे बेटे की चगव आप किसी और को दे रहें तो अब आप मेरी भी एक बास समनीचे आप अपनी जाज़दा चाहे किसी को भी दे दे लेकिन बेटा कहलाने का हक अगर आपने मेरे बेटे के सिवा किसी और को दिया तो आप से अपनी चिता जलाने का हक भी छीन लूँगी जादकी का गए थी मा बाबुजी से लड़ने के लिए मगर उसका कोई फाइदा नहीं क्योंकि बाबुजी हमारे दुश्मन नहीं है हमारे दुश्मन वो चाचा जी और उनका प्यारा बेटा बाके है हमारे परिवार को महरा बनाकर बड़ी चाला किसे दुनों शत्रंच की चाल खेल रहे हैं जानती हुराजा लेकिन तेरे बाबुजी तो उसे अपना सबसे बड़ा हमदर्द समझते हैं उन्हें कैसे यकित दिन है जाए कि लाख नियास दिन का साब है आज तक में रिष्टो को ख्याल रखकर चुप बैठावा भूल गया था कि भगवान श्री किष्णा ने भगवत गीता में कहा है कि शत्रू शत्रू होता है अब तुम देखने मा तुम्हारा यह अंपनोर अंगुट अच्छा पेटा ऐसे शत्रू के अंगुट्टे करता है राजा बाबू यह सब कुछ आपने मालकिन को तसली देने के लिए का है यह वाके को तरकीब है कि अबत तुम अपनेमें डालके जली से पेटी ले आओ यह कैसी तरकीब है तुम जाकर आसरी करा जा Case कुछ अल्य को प्रबाही नियुक्ति आ। और जीचति इंतर कि उन्हें याश्काय। ब्यास पेटी, पेटी बापाजी गल्दी की माफी मांगने के लिए तेरी माने भेजाओ को शायदी हाँ पर नहीं बापाजी तेरका के लिए हम लोगों ने फैसला किया है कि हम लोग ये गाओं हमेशा के लिए छोड़कर चले जाएगे तेरी माँ जाने को राजी हो गई माँ ने तो रात को का था कि सबीर जाकर स्टेशन से तो टिक्टिय खरिब की लगया और ये नहीं सुचर के वह जाके रहोगे कहां खाओगे कहां से भी मंगोगे क्या लगता है सही है अब तो भेके मांगी पड़ेगी बाबजी आज शाम को माँ आपसे मिलने के लिए आने वाली है हाँ बाबजी आज से 20 साल पहले जब आप लोग का लागन हुआ था तो गावालोने सुहाग रात वाले दिन जिस रेश्मी सारी में माँ को आपके कमरे में भेजा था और जिस तरह शर्माते हुए माँ आपके सामने आई थी और मा के सुंदरता में आपने कुछ शब गही थे आपने कुछ ऐसा कहा था कि ऐसे लगता है जिससे स्वक से अबसरा उतराई है मा ने मुझे कुछ ऐसे ही बताया सामने वसारी को मा ने अलमारी में बड़ी हिफाज़त से समाल कर रखा जाते जाते आपकी याद में मा उस सारी को लेने की याद याद्वाब नामत करियेगा वर्ला मेरे मा का दिल दुखेगा इंडिया आप से और मीमितिय आपसे कुछ कुछ इंड這樣的 और किस चीज के लिब्जद करें तब उसे लिकार मत किजिगा वर्नार मेरी मा का दिल दुखेगा बेमाने हिचावीं का इसक्षाई बे दिल देढ़ पर वरना जाते हिए मेरे मा का दिल टूट जाएगा अच्छ बबची, बच्छ का अच्छ मैं जखा अच्छ अरे तुक गया है अब तुक अपने भी आख में प्यास जी मेरा मतलब है कि अब आप जाने के दुख में अब रोने है बबबची मैं जो रोने लगा, मेरी आप में कच्छा चला गया तो इसलिए पानी पहरा है ओ, मैंने सुझा कि आप सच मुझ रो रहे है बबबची शाम तक के लिए मोटर साखे ले जाऊ बश्टिशन यहां से बहुत दूर है, पैदल चलूँगा तो पाउँ दुखेगा आ लीजा लेजा अच्छ बबबची चल्का मा, मा क्या है मा बबबची मान गया उनने सामाय लेकर तुमें घर गुलाया तु सच कह रहा है लेकिन इतनी जल्दी वो मान कि हैसे गया मेरे वह तो के.. मैस माना एक सवाल पूछ लिया उनसे क्या.. यही कि अगर मनका सचा हुद होता तो क्या आपटा हूज मुझे बने लगा लिया.. मैं भी रोलने लगा हूज.. हम दोनों की आखों से गमला बहने लगी.. फिर.. तुम जली सब भी पेटी बांदो और घर जाओ तु क्या बोल रहा है, मेरी समझ में नहीं आ रहा है अरे मागर समझने की जरूत क्या है मा तेखो, तुम जली साथ पांबो दलू हाँ थोड़ी करेंगी शेली कर लो हाँ पैचे ना लगाना हाँ तुम जली से नोटों की बारिश कर रहा है राजा बाबु कीजे राजा बाबु कीजे राजा बाबु कीजे चालो, मालिक ने हमावस को गोद लेने की क्या सोची आपनों क्या सबस्ता की राजा बाबु का सारा माल हडप लेंगे देखो हमारे राजा बाबू कितने दिल वाले इनोड मुझे कहा कि मावच्वो क्या मैं इन दोनों को भी गोद ले लेता हूँ मैं ले कहा ना राजा ना इन दोनों ने पहले से सारे गाओं में इतना घंद कर रखा है आपके गोद में बिकन्द कर देंगे सबस्चतर नहीं है यार द्राशे बबो की जाए राजए बबो की जाए जब की तो गिये कर्वार पानी फिर गया तो फोकर मत कर बखिर कर तौंट कर बहुत कर बहुकर सिब कर बाव के इस इस पास इतनी असानी से परश्पर नहीं दूँगा जरूरत पड़ी तो अबना उसको गोट लेने की रसम उसकी लाश पर होगी उसकी लाश पर है तो एक काम कर चुप चाप कोटी पर जा और जाकर देख वहाँ क्या हो रहा है जाक देखे बावजी अचलाट